नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों इस समय हम हैं सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स यानी केंद्रीय रिजर्व पुलिस फोर्स की ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो दोस्तों CRPF में एक भर्ती निकली हुई है जिसके बारे में मैं आपके लिए अभी डिटेल में बताने वाला हूं, तो वीडियो को कहीं छोड़कर नहीं जाइएगा, वीडियो बहुत ही अच्छी है, आपके काम की वीडियो है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो ये वो नोटिस है दोस्तों जो मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो यहाँ पर दोस्तों जो पोस्ट है उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ कि जो पोस्ट है ये CRPF के हॉस्पिटल में पोस्ट है डॉक्टर के, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका मैं आपको बिल्कुल क्लियर बता देता हूँ, यहाँ पर कोई भी क्लिक बैट नहीं होने वाला है। ये जो आपकी पोस्ट होगी दोस्तों ये CONTRACTUAL BASIS पे होगी, जिसकी जो ड्यूरेशन होगी वो तीन साल होगी। उसके बाद में दोस्तों आपकी जो आपके काम को देख के, परफॉर्मेंस को देख के आपकी जो जॉब की ड्यूरेशन है उसको बढ़ा दिया जाएगा करीब दो साल। तो ये जॉब दोस्तों पाँच साल की है, यहाँ पर CONTRACTUAL BASIS पर सिक्सटी नाइन वैकेंसीज हैं, ठीक है। मैं आपके लिए पहले ही बता देता हूँ दोस्तों कि यहाँ पर कोई भी ऐसा नहीं है कि यहाँ पर दोस्तों आपके साथ में कुछ गलत न्यूज़ आपको दी जा रही है। आपको मैं साफ साफ पढ़ के दिखा रहा हूँ। ये walk in interview in CRPF for appointment of specialist medical officers, ठीक है। Suitable male and willing suitable and willing male and female candidates may attend walk in interview for engagement as specialist medical officers in CRPF hospitals on contractual basis, ठीक है। तो ये CONTRACTUAL BASIS पे आपकी जो पोस्ट है दोस्तों, टोटल वैकेंसीज आपकी 69 वैकेंसीज हैं as per details given below. तो यह दोस्तों यहाँ पर आपकी जो date and time for interview होगा, आपकी जो डेट होगी 15 सितंबर से 16 सितंबर 2020, मतलब दो दिन 15 सितंबर और 16 सितंबर को आपकी जो है वो यहाँ पर इंटरव्यू किया जाएगा दोस्तों, 9 बजे का टाइम होगा, ठीक है। यहाँ पर वैकेंसीज दी गई हैं और आपके इंटरव्यू के लिए प्लेस दिया गया है कि कहाँ पर आपका इंटरव्यू होगा। तो काफ़ी सारी वैकेंसीज हैं यहाँ पर दोस्तों, काफ़ी सारे हॉस्पिटल्स में यहाँ पर CRPF की वैकेंसीज निकली हुई हैं। मैं आपके लिए जल्दी जल्दी इस वीडियो में सभी के बारे में जानकारी दूंगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे Channel को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दोस्तों यहाँ पर जो सबसे पहली वैकेंसी है वो है आपकी composite hospital CRPF GC Rampur UP में, ठीक है। यहाँ पर आपके रामपुर यूपी में वैकेंसीज निकली हुई हैं। यहाँ पर दोस्तों टोटल पांच वैकेंसीज हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पोस्ट दी गई है यहाँ पे। उसके बाद में आपकी जो दोस्तों पेमेंट होगी वो आपकी फिक्स होगी एट्टी फाइव थाउजेंड और आपकी जो एज लिमिट है वो below seventy years as on date of walk in interview, मतलब आपकी जो एज लिमिट है वो सत्तर साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, मिनिमम आपकी कुछ भी हो सकती है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो है post graduate degree oblique diploma in concern speciality, one and half year experience after obtaining PG degree, two and two and half years experience after obtaining PG degree. ये आपकी दोस्तों क्वालिफिकेशंस है।
उसके बाद में दोस्तों ये आपकी जो वैकेंसीज दी हुई हैं पूरी आपको मैं दिखा देना चाहता हूँ। ये सी एच दिल्ली है, सी एच अजमेर है, सी एच का मतलब है कमांड हॉस्पिटल, ठीक है। सी एच जम्मू है, सॉरी कंपोजिट हॉस्पिटल, ठीक है। ये कंपोजिट हॉस्पिटल दिल्ली, अजमेर, जम्मू, रामपुर, उसके बाद में भोपाल, इलाहाबाद, उसके बाद में दोस्तों गुवाहाटी में, उसके बाद में इम्फाल में, बहुत सारी जगह पे भर्ती निकली हुई है। Composite hospital Silchar, composite hospital Nagpur, composite hospital Pallipuram, उसके बाद में हैदराबाद, पुणे, गांधीनगर, नीमच, बिलासपुर, ठीक है, उसके बाद में रांची और जगदलपुर, ठीक है। यहाँ पर इन हॉस्पिटल्स में जो है ये वैकेंसीज निकली हुई हैं। सभी की ये जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो सेम है सभी के दोस्तों। जो आपकी एज लिमिट है वो भी सेम है और आपकी जो सैलरी है वो भी सेम है, ठीक है। और आपका जो इंटरव्यू है वो हर जगह पे 15 से 16 सितंबर के लिए डायरेक्ट लिया जाएगा। इसमें आपका ना तो कोई रिटन एग्जाम होगा, ना ही आपका कोई फिजिकल होगा, क्योंकि आप देख रहे हैं बिलो सेवेंटी ईयर्स यहाँ पर एज लिमिट ली जा रही है। तो यहाँ पर सीधे आपका इंटरव्यू होगा और उसके बाद में आपका जो है वो सिलेक्शन किया जाएगा, ठीक है। अभी इससे जुड़ी मैं कुछ महत्वपूर्ण बातें आपको बता देना चाहता हूँ। आप देख सकते हैं, जैसे कि मैंने वीडियो में पहले ही बताया था दोस्तों, मैं आपको फिर से बता देना चाहता हूँ, आप इस पॉइंट को बहुत ही ज़्यादा ध्यान से पढ़ें, ठीक है। Appointment is purely on contract basis and the initial period of appointment of contract will be 3 years, ठीक है। यहाँ तो मैंने पहले ही बताया था, which may extend for further 2 years on year year to year basis subject to the maximum age of 70 years। मतलब आपकी जो इनिशियल कॉन्ट्रैक्ट होगा वो 3 साल का होगा, उसके बाद में आपकी एक एक साल करके 2 साल तक आपकी एज जो सर्विस है वो बढ़ा दी जाएगी, लेकिन उसकी एक शर्त है कि आपकी एज लिमिट 70 साल से ऊपर नहीं जानी चाहिए, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों कुछ और शर्तें दी गई हैं जिनके लिए मैं इसका जो NOTIFICATIO है वो मैं अपने Telegram Channel पर अपलोड कर दूंगा, आप वहां से जाके इस NOTIFICATIO के लिए डाउनलोड कर सकते हैं और डिटेल में पढ़ सकते हैं। हमारे Telegram Channel का नाम है, आप सर्च कर सकते हैं ShivaOnlineClasses, ठीक है। तो वहां से जाके आप Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लें और इस वीडियो की जो भी इस भर्ती से रिलेटेड पूरी जानकारी है वो आपको वहां पे मिल जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको और भी सारी फैसिलिटीज़ दी गई दी जाएंगी, ठीक है। तो ये नोटिस आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।